Hello students, so today is our second lecture on limits. लेकिन उससे पहले हमारे पास एक कुछ क्वेश्चंस हैं जो कि हमारे लास्ट वीडियो के कॉन्सेप्ट से रिलेट करते हैं, क्योंकि लास्ट वीडियो में हम लोगों ने कुछ मेथड्स देखे थे जिससे हम इस टाइप के क्वेश्चंस के लिमिट को आराम से कंप्यूट कर सकते हैं। तो पहले हम इन्हीं क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे ताकि हमारा एक क्विक रिवीजन हो जाए और हम फिर बिंदास होकर आगे बढ़ पाएँ। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन हमें गिवन है, ये आपको एक फंक्शन है जहाँ पर आपको लिमिट दी हुई है x tend to 1। तो सबसे पहला काम हम क्या करते हैं कि किसी भी फंक्शन में हम x की वैल्यू को पुट करके देखते हैं, जो भी आपको गिवन लिमिट है उसको पुट करके देखेंगे कि whether the function is taking the indeterminate form, यानी कि 0 on 0 की फॉर्म ले रहे हैं। तो अगर मैं यहाँ पर इस फंक्शन में x की वैल्यू 1 पुट करती हूँ तो यस, ये हमारा 0 on 0 की फॉर्म ले लेगा। तो हम ऐसे में क्या करेंगे, हम लोग x³ minus 1 को बाहर निकाल सकते हैं। x³ minus 1, यहाँ पर आपका बीच में माइनस का साइन है और इन दो टर्म में हमारा log of x common है, तो हम लिख सकते हैं x square minus 1 into log of x, और नीचे डिनोमिनेटर में आपका x square minus 1 को हम फैक्टराइज करेंगे x plus 1 into x minus 1। अब हम लोग न्यूमरेटर को दोबारा फैक्टराइज कर लेते हैं, x³ minus 1 को लिख सकते हैं x minus 1 x square plus 1 plus x, यहाँ पर इसको हम लिख सकते हैं minus of x plus 1 into x minus 1 log of x, और डिनोमिनेटर में आपका again x plus 1 into x minus 1। अब यहाँ देखो x minus 1 common है, बाहर निकाला x minus 1, यहाँ पर बचा हमारा x square plus 1 plus x, minus में हमारा क्या बचा इधर, माइनस में अगर मैं ब्रैकेट के अंदर ले लेती हूँ तो ये आपका x plus 1 log of x, और इधर हमारा क्या बचा, इधर हमारा बचा नीचे x plus 1 into x minus x minus 1। X minus 1 से x minus 1 cancel out हो गया। अब हम लोग यहाँ पर x की वैल्यू 1 को सब्सटीट्यूट करके देखते हैं। अगर x की वैल्यू 1 सब्सटीट्यूट करेंगे, यहाँ पर ये 1 आ जाएगा, अगेन इधर 1 आ जाएगा, इधर 1 आ जाएगा, ये 1 हो जाएगा, इधर आपका ये 1 हो जाएगा। अब डिनोमिनेटर में तो हमारा इक्वल टू 2 आ गया, 1 प्लस 1 2। न्यूमरेटर में देखते हैं 1 प्लस 1 प्लस 1 कितना हुआ, ये हमारा ये हुआ 3, माइनस ऑफ ये आपका 3 आया, then minus of इसको हम लिख सकते हैं ये 2 log 1, तो 2 log 1 को हम लिख सकते हैं log of 1 का स्क्वायर। अब log of 1 का स्क्वायर तो log of 1 ही रहेगा, और log 1 कितना होता है 0, तो 3 माइनस 0, तो हमारा आंसर आ जाएगा 3/2। तो इस फंक्शन की जो लिमिट होगी that will be equal to 3/2 when x tends to 1। So our next question is कि इस फंक्शन में हमें लिमिट गिवन है राइट हैंड लिमिट 1, तो यहाँ पर हम अगर 1 पुट करते हैं इस इक्वेशन में, अगेन ये हमारा इनडिटर्मिनेंट फॉर्म यानी कि 0 ऑन 0 ले लेगा। तो इसको भी हमें फैक्टराइज करना पड़ेगा। तो इसको देखते हैं, x square minus 1 root के अंदर है, इसको फैक्टराइज कर सकते हैं x plus 1 into x minus 1 root plus ये आपका x minus 1। नीचे अगेन हम इसको लिख सकते हैं x plus 1 into x minus 1। अब यहाँ पर हमारा x minus 1 root में ये कॉमन है, x minus 1 root में इधर ये कॉमन है, तो बाहर निकाल लेते हैं रूट ऑफ x minus 1 मैंने बाहर निकाला, यहाँ पर बचा हमारे पास रूट ऑफ x plus 1, यहाँ पर बचा प्लस 1, यहाँ पर हम इसको लिख सकते हैं root of x minus 1 into root of x plus 1। तो यहाँ पर अब आप इसको कैंसिल आउट कर सकते हो x minus 1 root को x minus 1 root से। अब हम यहाँ पर आसानी से सब्स्टिट्यूशन मेथड x की वैल्यू को 1 पुट कर सकते हैं। अगेन मैं x की वैल्यू को 1 पुट करती हूँ, ये 1 और यहाँ पर ये 1, 1 प्लस 1 रूट 2 हो जाएगा, रूट 2 प्लस 1 ये आपका आ जाएगा रूट 2 प्लस 1 और नीचे आपका आ जाएगा यहाँ पर रूट 2। तो ये आपका आंसर, इसको एज it is भी लिख सकते हो। So this will be the limit of this function when x tends to 1। अब हमारा ये नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हमें लिमिट ऑफ this function हम लोग को कंप्यूट करनी है when x tends to root of 2। तो इसको भी हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इसके लिए भी हम लोग फैक्टराइज करेंगे। x square minus 4 को लिख सकते हैं x square plus 2 into x square minus 2, और x square minus 2 को मैं लिख सकती हूँ x plus root 2 into x minus root 2। मैंने पूरा फैक्टराइज कर लिया है ऊपर न्यूमरेटर को। सिमिलरली डिनोमिनेटर को हम फैक्टराइज करेंगे तो x square plus 4 root 2 x minus root 2 x minus 8 हम लोग इसको ब्रेक डाउन कर सकते हैं। अगेन इसको लिखेंगे x square plus 2 x plus root two into x minus root two upon ये फैक्टर, तो डिनोमिनेटर में हमारे पास आ जाएगा x plus 4 root two into x minus root two। अब हमारा x minus root two से x minus root two cancel out हो जाएगा और हम x के लिमिट √2 को यहाँ पर सब्सटीट्यूट करेंगे तो हमारा जो रिजल्ट आएगा x square यानी कि √2 का स्क्वायर आपका 2 plus 2 into x plus root two यानी कि √2 प्लस √2 कितना हुआ 2 root two upon root two plus 4 root two 5 root two, that will give out to be 8 root two upon 5 root two। इससे ये गया आंसर हमारा आ गया 8 अपॉन 5। सो हमारे इस फंक्शन की लिमिट है 8 upon 5 when x tends to root two। तो अभी तक हम लोगों ने कंप्यूट किया लिमिट को with the help of factorization method, rationalization method या फिर डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन मेथड। ये कुछ क्वेश्चंस और हैं हमारे एल्जेब्रिक लिमिट के, चलिए इनको भी हम लोग दोबारा सॉल्व करते हैं और फिर हम पहुंचेंगे हमारे कंक्लूजन पे कि किस तरीके से हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को चेक करके किसी भी एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन के लिमिट को आसानी से बता सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन हम लोग को गिवन है when x tends to 0, आपकी ये एक्सप्रेशन है। सिंपली अगर मैं x की वैल्यू को 0 पुट कर देती हूँ यहाँ पर अपनी पूरी एक्सप्रेशन में, डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन, ये 0, ये 0, ये 0, ये 0, ये 0, ये 0, तो हमारी लिमिट क्या हो जाएगी -3/5। नेक्स्ट क्वेश्चन में अगेन आपका x tends to 0 है, तो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ पर आपको x आप कॉमन बाहर निकाल सकते हो। x को अगर हम लोग बाहर निकालेंगे, यहाँ पर x को हमने बाहर निकाला, ये आपका x cube आ जाएगा, ये x square आ जाएगा, ये आपका x आ जाएगा और यहाँ पे ये आपका कांस्टेंट हो जाएगा। अब इसमें हम लोग कर सकते हैं limit of x into limit of this. अब लिमिट ऑफ x again मैं यहाँ पर x की वैल्यू को 0 पुट करती हूँ, इंटू आपका 0 इंटू यहाँ पर 3 upon -5, that will come out to be 0। Next question में आपको दिया हुआ है x tends to infinity, तो इन्फिनिटी का मतलब है हम लोग लिख सकते हैं x equals to 1 upon y when y tend to 0। तो हम लोग यहाँ पर x की वैल्यू जहाँ जहाँ है हम उसको कन्वर्ट कर देंगे y के टर्म में। तो इस पूरे एक्सप्रेशन को हम लोग लिख सकते हैं, यहाँ से शुरू करेंगे तो 3y cube, ये आपका आ जाएगा 7y square, यहाँ पर आ जाएगा 5y, यहाँ पर आ जाएगा ये 2, प्लस, और नीचे हमारे डिनोमिनेटर में आ जाएगा यहाँ पर 5y cube, ये हमारा 2y square, ये माइनस है बीच में, यहाँ पर प्लस है 3y आ जाएगा, यहाँ पर माइनस में 5। अब यहाँ पर मैं y tend to हमें क्या पुट करना है, 0। अगर मैं यहाँ पर y tend to 0 put करती हूँ तो पूरी एक्सप्रेशन में आप देखो ये 0 हो जाएगी टर्म, ये 0, ये 0, this will be 0, this will be 0, बचा क्या हमारे पास 2/5। नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं तो limit x tends to infinity again यहाँ पर गिवन है, तो यानी कि x equal to 1/y मुझे पुट करना होगा। इस एक्सप्रेशन को दोबारा हम लोग लिखते हैं, तो इस एक्सप्रेशन को लिखने में हम लोग लिख सकते हैं, पहले मैंने x को बाहर निकाल लिया, x को बाहर निकालूंगी तो हमारा x बाहर निकालने से ये स्क्वायर वाली टर्म ये स्क्वायर हो जाएगी, ये हमारा क्यूब आ जाएगा और यहाँ पर इंटू x हो जाएगा। अब हम लिख सकते हैं limit of x when x tends to infinity into limit of this expression when x tends to infinity। इस एक्सप्रेशन में मैं x की वैल्यू 1 बाय y put करती हूँ तो हमारा आ सकता है ये 3y cube plus 7y square plus 5y plus 2 upon यहाँ पर again 5y cube minus 2y square plus 3y minus यहाँ पर ये 5। अब ये जो एक्सप्रेशन है ये आपकी बिल्कुल सेम यही वाली एक्सप्रेशन बन जाती है, 2 plus 5y plus 7y square plus 3y cube upon 5 minus 3y plus 2y square minus 5y cube। तो इसकी हम लोगों ने लिमिट क्या कंप्यूट की है, 2/5, और when x tends to infinity तो x की लिमिट क्या हो जाएगी, इन्फिनिटी। तो इसकी पूरे की हमारी जो लिमिट आएगी that will be infinity into इसकी लिमिट है हमारी 2/5, क्योंकि जब y हम लोग कंप्यूट करेंगे टेंड टू 0 तो हमारी ये बाकी की एक्सप्रेशन 0 हो जाएगी, बचेगा हमारे पास 2/5। तो हमारे पास infinity into 2/5 that will be come out to be infinity। तो इसकी जो लिमिट होगी that will be infinite. Next इस एक्सप्रेशन में देखते हैं अगेन, यहाँ पर भी आपको x tends to infinity given है, तो x की वैल्यू मैं पुट कर सकती हूँ 1 upon y when y tend to 0। Again मैं यहाँ पर वैल्यू पुट करती हूँ तो इसको हम लिख सकते हैं y 7 y का क्यूब 5y square यहाँ पर 2y upon यहाँ पर 5y cube 2y square, यहाँ पर ये प्लस में है 3y minus 5। अब हम इस पूरी एक्सप्रेशन में से भी y को बाहर निकाल सकते हैं। यहाँ पर y को बाहर निकालेंगे तो ये y हमारा इधर आ जाएगा, ये हमारा स्क्वायर इधर हमारा स्क्वायर आ जाएगा। Y की वैल्यू मैं 0 पुट करती हूँ तो ये आपका 0 होगा, ये पूरा न्यूमरेटर में 2, नीचे हमारा 5, तो यानी 2/5 इंटू 0 हमारी लिमिट क्या आ जाएगी 0। तो इस एक्सप्रेशन की लिमिट हमारी क्या है 0। तो इस तरीके से हम इन एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस की या इन एल्जेब्रिक फंक्शंस के लिमिट को आसानी से कंप्यूट कर सकते हैं। तो इन एल्जेब्रिक फंक्शंस के लिमिट को कंप्यूट करने के बाद हमारा क्या कंक्लूजन आता है, तो कंक्लूजन देखते हैं। कंक्लूजन में हम लोग ये एक्सप्रेशन जो हमारे पास थे उसमें हमारे पास तीन केसेस हो सकते हैं, या तो degree of numerator and denominator same हो, या फिर degree of numerator is greater than denominator हो, या फिर degree of denominator that is greater than numerator हो। सबसे पहले देखते हैं कि क्या होता है जब हमारा न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की डिग्री सेम होती है। जैसे हम लोगों ने फर्स्ट क्वेश्चन देखा, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की डिग्री सेम है, लेकिन when x tends to 0 तो इसका जो लिमिट थी that was the ratio of their constant term। तो इसका जो लिमिट आ जाएगी ये आपकी रेशियो ऑफ कांस्टेंट टर्म्स आ जाएगी फर्स्ट केस में। दूसरा है डिग्री हमारी सेम है न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर की, लेकिन x tends to infinity है। यहाँ पर देखो थर्ड क्वेश्चन में डिनोमिनेटर और न्यूमरेटर की डिग्री सेम है लेकिन x tends to infinity है, तो उस केस में हमारी जो लिमिट आएगी that will be the ratio of coefficient of higher degrees 2/5। So it was 2/5, यानी कि अगर x tend to infinity है तो उसकी रेशियो, उसकी जो लिमिट आएगी that will be the ratio of coefficients of higher degrees. So next case में हम लोग के पास है कि degree of numerator that is greater than degree of denominator. उसमें भी हमारे पास दो केसेस हैं, when x tends to 0 या फिर x tends to infinity। तो पहले केस में when x tends to 0, यहाँ पर आप सेकेंड क्वेश्चन में देख सकते हो कि जिसमें हम लोगों ने x को बाहर निकाला था, न्यूमरेटर की डिग्री हमारे पास ज़्यादा थी डिनोमिनेटर की डिग्री से, तो हमारा रिजल्ट क्या आया था that was 0। यानी कि अगर हमारा x tend to 0 आता है तो लिमिट हमारी क्या आ जाएगी 0 when numerator की degree is greater than denominator की डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन में आपका है when x tends to infinity, तो आपके इस फोर्थ क्वेश्चन में आपके पास क्या था, न्यूमरेटर की डिग्री ज़्यादा थी than that of denominator, but x was, इसकी लिमिट क्या थी इनफाइनाइट। तो इसकी टोटल इस फंक्शन की यूनिट जो लिमिट आई थी हमारे पास that was infinity, यानी कि in case when degree of numerator is greater than that of denominator and when x tends to infinity, तो हमारी लिमिट एक्सप्रेशन की क्या आ जाएगी, that will also be infinite. Next case में हमारे पास है डिनोमिनेटर की degree that is greater than that of numerator की डिग्री। इसमें भी आपके पास दो केसेस हैं, x tends to 0 या फिर x tends to infinity. अगर हम x tends to 0 करते हैं तो हमारी जो लिमिट आएगी वो हमारी इनफाइनाइट हो जाएगी, और x tends to infinity करते हैं तो हमारी लिमिट यहाँ पर 0 आ जाएगी। इस क्वेश्चन में आपने देखा था हमारे पास डिनोमिनेटर की degree that was greater than that of numerator की डिग्री और हमारा जो रिजल्ट आया था that was 0। तो इसका मतलब क्या है कि अगर हमारे पास डिनोमिनेटर की degree that is greater than that of numerator, तो उस केस में हमारे रिजल्ट्स बिल्कुल फ्लिप कर जाते हैं इस वाले से कि न्यूमरेटर जो हमारे पास बड़ा था then that of denominator. तो हमारा अगर x tend to 0 है तो इन्फिनिटी हो जाएगी इसकी लिमिट, और x tend to infinity है तो इसकी लिमिट हमारी 0 हो जाएगी। लोग इस कंक्लूजन को फटाफट से नोट डाउन करते हैं कि अगर हमारा एक एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन दिया हुआ है और उसकी लिमिट हमें कैलकुलेट करनी है, अगर हमारे पास degree of numerator denominator same है, then we have to see कि हमारा x tend to 0 है या इन्फिनिटी है। अगर x tend to 0 है तो उसकी लिमिट आएगी ratio of their constant term. अगर x tend to infinity है तो उसकी लिमिट आएगी ratio of coefficients of their higher powers. Next, अगर हमारी degree of numerator is greater than that of denominator है, उस केस में अगर x tend to 0 है तो हमारी लिमिट 0 आ जाएगी और x tend to infinity है तो हमारी लिमिट भी इन्फिनिटी आएगी। इन केस अगर डिनोमिनेटर की degree is greater than that of numerator, उस केस में ये रिजल्ट फ्लिप हो जाएगा, यानी कि अगर x tend to infinity है तो लिमिट 0 हो जाएगी और अगर x tend to 0 है तो लिमिट इनफाइनाइट हो जाएगी। तो चलिए अब हम लोग ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन और उसके लिमिट को देखते हैं। हमें पता है कि ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन का ग्राफ कुछ इस तरीके से प्लॉट करते हैं और इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं एक स्क्वायर ब्रैकेट से, where x is any real number, और जो इस फंक्शन की वैल्यू होगी that will be the greatest integer value less than और equal to value of x। अगर मैं यहाँ पर कोई भी पॉजिटिव वैल्यू लेकर चलती हूँ तो इसकी वैल्यू हमारी आ जाएगी 3। अगर मैं नेगेटिव वैल्यू लेकर चलती हूँ तो इसकी वैल्यू हमारी आ जाएगी -4, -4। ये सब हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। अब मुझे मानिए इसकी लिमिट कंप्यूट करनी है। मैं कहती हूँ कि हमारा एक ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन है that is x, और मेरे को लिमिट कंप्यूट करनी है when x tend to 0। तो इसमें हम लोग दोनों limits कंप्यूट करेंगे, राइट हैंड और लेफ्ट हैंड। अगर मैं राइट हैंड लिमिट की बात करती हूँ तो जब हमारा ग्राफ यहाँ से राइट हैंड साइड से 0 को अप्रोच करेगा तो इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी, ग्रेटेस्ट इंटीजर लेस देन, यानी कि it will come out to be 0। लेकिन जब हमारा ग्राफ यहाँ पर लिमिट में x tend to 0 left hand side से लेकर चलती हूँ, तो हमारी इसकी लिमिट यहाँ से लेकर चलोगे तो जब ये 0 को अप्रोच करेगा तो इसकी लिमिट हो जाएगी हमारी -1। तो हमारी RHL not equal to LHL, तो यानी कि किसी भी इंटीग्रल वैल्यू पर इसकी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती। लेकिन अगर ये हमारी नॉन इंटीग्रल वैल्यू होती, सपोज मैं कहती हूँ कि 3.5 लेकर चलते हैं, तो हमारी लिमिट x tend to 3.5, ठीक है, इसको मैंने 3.5 लिया। अब आप देखो कि जब हमारा ये 3.5 इधर अप्रोच करेगा, अगर मैं राइट हैंड साइड पे आती हूँ तो 3.5 करेगा तो भी इसकी लिमिट क्या है, 3 है राइट हैंड साइड से। अगर मैं हमारी x tends to 3.5 left hand side से बात करती हूँ, यहाँ से हम लोग लेकर जाते हैं और ये इधर 3.5 अप्रोच करता है तो भी क्या होगी हमारी limit, that will again come out to be 3। यानी कि अगर हमारा x कोई भी नॉन इंटीग्रल है, ये हमारा इंटीजर नहीं है, तो उसकी जो लिमिट होगी that will be the greatest integer function of that real number. लेकिन अगर वो कोई इंटीग्रल वैल्यू है तो उस केस में हमारी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती, क्योंकि हमारी RHL is not equal to LHL। तो इस फर्स्ट क्वेश्चन में आपको गिवन है कि limit of greatest integer function x when x tend to 5/2 plus limit of greatest integer function minus of x when x tend to 2/5, ये हमें कंप्यूट करना है। तो अगर x की वैल्यू 5/2 तक अप्रोच करेगी, यहाँ से ग्राफ से देखो 5/2 मतलब 2.5, तो अगर ये वैल्यू हमारी यहाँ पर अप्रोच कर रही है यहाँ तक, तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन क्या आएगा, 2, तो that will be 2 plus, अब ये है हमारे 2/5 यानी 0.4, अगर मैं यहाँ पर वैल्यू पुट करती हूँ तो माइनस ऑफ 0.4, अब माइनस 0.4 हमारा समवेयर यहाँ आएगा। अगर मैं यहाँ से जाती हूँ, इधर से आपका माइनस 0.4 आ रहा है, तो इसकी ग्रेटेस्ट इंटीजर वैल्यू कितनी हो जाएगी, -1, तो this will -1, answer आ जाएगा 1। तो इस एक्सप्रेशन की जो लिमिट होगी that will be 1। Next देखते हैं, आपको लिमिट कैलकुलेट करनी है greatest integer x plus greatest integer minus x when x approaches 1। अब यहाँ पर देखो कि अगर मैं 1 पुट करती हूँ, हमारे राइट हैंड साइड से 1 यहाँ पर आएगा, तो इसकी वैल्यू इंटीग्रल है तो ये आपकी 1 ही रहेगी, तो 1 आ गई। प्लस अगर मैं -1 लेकर चलती हूँ यहाँ से, तो -1 को अप्रोच करेगा, यहाँ से -1 को अगर ये अप्रोच कर रहा है तो यानी -1 और -2 के बीच में है, तो हमारी ग्रेटेस्ट इंटीग्रल वैल्यू आ जाएगी -2।
तो that will be equal to -1। तो इसका जो रिजल्ट आएगा that will be -1। Next देखते हैं कि आपको यहाँ पर फिर से लिमिट कंप्यूट करनी है x upon greatest integer x where x approaches 3 from right hand side and x upon greatest integer x where x approaches 3 from left hand side। तो हम लोग यहाँ पर देखते हैं कि अगर हमारा x की वैल्यू मैं यहाँ पर 3 पुट करती हूँ और हमारा राइट हैंड साइड से x approach कर रहा है 3 को, राइट हैंड साइड से x approach कर रहा है 3 को, तो इसकी ग्रेटेस्ट इंटीग्रल वैल्यू कितनी आ जाएगी 3, यानी कि this will come out to be 1। अब यहाँ पर देखो कि ये हमारा x approach कर रहा है 3 को, ये तो ऊपर ठीक है, लेकिन ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन हमारा लेफ्ट हैंड साइड से हम 3 के पास जा रहे हैं, लेफ्ट हैंड साइड से हम लोग 3 के पास जा रहे हैं, तो हमारी वैल्यू जो आएगी ग्रेटेस्ट इंटीग्रल फंक्शन की, तो that will come out to be 2, तो it will be 2। तो हमारी जो राइट हैंड लिमिट है वो हमारी 1 है, लेकिन हमारी जो लेफ्ट हैंड लिमिट है LHL ये हमारी 3/2 है। तो RHL is not equal to LHL, तो यानी कि इस फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर। तो अब हम लोग साथ साथ फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन की भी लिमिट को चेक कर लेते हैं। फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन क्या होता है, जिसको हम लोग कर्ली ब्रैकेट से रिप्रेजेंट करते हैं, that is given by x minus greatest integer function. यानी कि बेसिकली ये क्या शो करता है, ये रिप्रेजेंट करता है हमारे decimal part of that real number जो हमारी x की है। अगर मैं यहाँ पर लिखती हूँ x अगर 3.45 है तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर क्या होगा, 3 होगा, तो हमारा fractional part that will come out to be 0.45। और ऐसे नेगेटिव के लिए हम लोग इसको कंप्यूट कर सकते हैं। अगर हमारा ये वैल्यू x की वैल्यू -3.45 हम लोग लेकर चलते हैं तो इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर आ जाएगा -4, तो that will come out to be +4, minus minus plus हो जाएगा, तो हमारी इसकी वैल्यू फ्रैक्शनल पार्ट की value that will come out to be 0.55। तो बेसिकली ये हमारे रिप्रेजेंट करता है किसको, डेसिमल पार्ट को, जिसका ग्राफ हम लोग कुछ इस तरीके से प्लॉट कर सकते हैं कि अगर 0 से 1 के बीच में हमारा कोई भी रियल नंबर आता है तो उसका जो फ्रैक्शनल पार्ट होगा वो हमारा लेस देन 1 होगा, लेकिन मैक्सिमम अप टू 0, क्योंकि कोई भी इंटीग्रल वैल्यू है तो उसके लिए उसका फ्रैक्शनल पार्ट 0 होगा, और कोई भी हमारी डेसिमल वैल्यू है यानी कोई भी रियल नंबर है except that of integral value, तो उसका जो फ्रैक्शनल पार्ट होगा तो वो हमारा 0 और 1 के बीच में आएगा।
अब मुझे इसकी लिमिट चेक करनी है, तो उसके लिए हम लोग यहाँ पर दो केसेस ले सकते हैं, या तो हमारा x tend to कोई भी इंटीग्रल वैल्यू या फिर उसको हम कोई भी नॉन इंटीग्रल वैल्यू लेकर चलेंगे। अगर मैं यहाँ लेकर चलती हूँ, ये हमारा फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन है जिसकी मुझे लिमिट कंप्यूट करनी है where x tend to 1, 1 क्या हमारी एक इंटीग्रल वैल्यू है। तो यहाँ से RHL हम लोग देखते हैं कि 1 को जैसे जैसे अप्रोच करेंगे तो उसकी लिमिट क्या हो जाएगी, 0। तो RHL के केस में limit will come out to be 0, लेकिन LHL में हम लोग यहाँ से 1 को अप्रोच करेंगे तो धीरे धीरे कहीं पे भी जाते हुए इसके आसपास में तो इसकी limit that will come out to be 1। तो LHL में हमारी लिमिट आ जाएगी 1 और RHL not equal to LHL, तो यानी कि किसी भी इंटीग्रल वैल्यू के लिए हमारी RHL और LHL different होगी, तो लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी। अगर मैं ऑन the contrary यहाँ पर कोई भी और नंबर ले लेती हूँ, यानी कि कोई भी real number that comes between 0 1 या कोई भी डेसिमल नंबर हम लोग लेकर चलते हैं। सपोज I take, ये हमारा फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन है, तो limit when x tend to 1.2 या फिर मैं इसको -3.2 कुछ भी ले सकते हैं। तो अगर मैं x tend to 1.2 लेकर चलती हूँ तो 1.2 समवेयर इधर आएगा। अगर मैं RHL को लेकर चलूँगी 1.2 तक तो हमारी जो लिमिट आएगी वो हमारी ये रहेगी y axis पर, और अगर मैं LHL को लेकर चलती हूँ तो भी हमारी लिमिट यही रहेगी हमारे y axis पर। तो उस केस में हमारी RHL equal to LHL हो जाएगी और हमारी लिमिट एग्जिस्ट करेगी। इसका मतलब ये है कि अगर हमारी x कोई भी इंटीग्रल वैल्यू है तो हमारे फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन के लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती, और कोई भी रियल नंबर है except for that of integral value तो फिर हमारी लिमिट एग्जिस्ट करती है उस फ्रैक्शनल पार्ट फंक्शन की। अब हम लोग कंप्यूट करेंगे limit of signum function and then modulus function. तो लिमिट ऑफ सिग्नम फंक्शन को कंप्यूट करने के लिए हम लोग पहले एक ग्राफ प्लॉट करेंगे जिसमें हमें पता है अगर x की वैल्यू हमारी ग्रेटर देन 0 है, x की वैल्यू लेस देन 0 है या x की वैल्यू हमारी 0 है, तो f of x पहले केस में क्या आ जाएगा, f of x will be 1, f of x will be -1 and f of x that will be 0। यानी कि अगर हमारी x की कोई भी पॉजिटिव वैल्यू है तो हमारे फंक्शन की वैल्यू आएगी 1, नेगेटिव वैल्यू के लिए फंक्शन आएगा -1 और 0 के लिए आएगा 0। तो अगर मुझे लिमिट कंप्यूट करनी है, RHL अगर मैं बात करती हूँ, इसको हम लोग लिख सकते हैं x mod upon x इस फंक्शन को। तो अगर हम RHL की बात करते हैं तो हमारा यहाँ पर राइट हैंड साइड से जैसे जैसे हम 0 को अप्रोच करेंगे तो इसका मतलब हमारी x की वैल्यू क्या है, ग्रेटर देन 0, पॉजिटिव है, तो f of x हमारा क्या आएगा 1, RHL हमारा आएगा 1।
LHL की हम लोग बात करते हैं तो हमारे अगर यहाँ से हम नेगेटिव ऑफ एक्स एक्सिस से हम लोग ज़ीरो को अप्रोच करते हैं तो इसका मतलब हमारी x की वैल्यू क्या है, नेगेटिव है। तो f of x हमारा आ जाएगा -1, तो यानी LHL हो जाएगा हमारा -1। तो RHL not equal to LHL, तो हमारे सिग्नम फंक्शन की लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती। ऐसे ही हम लोग Modulus function को लेकर चल सकते हैं जिसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं x mode से, जहाँ पर हमारे f of x की दो वैल्यूज़ आ सकती हैं, प्लस x और माइनस x, अगर x greater than equal to 0 है या x less than 0 है। ये हम लोगों ने फंक्शन में पूरा अच्छे से पढ़ा था। अब अगर हमें इसकी लिमिट कंप्यूट करनी है, let us take one example. आपको गिवन है x plus 2 का mod upon x plus 2 and x tends to 2, तो इसमें हमें अगर लिमिट कंप्यूट करनी है तो अगेन हम लोग यहाँ पर दो केसेस बनाएंगे, when x plus 2 is greater than 0, greater than equal to 0, तो हमारी f of x की वैल्यू क्या आ जाएगी, प्लस, तो ये आपका f of x that will be x plus 2। अगर मैं कहती हूँ x plus 2 less than 0, तो हमारे f of x की जो वैल्यू आएगी that will be minus of x plus 2। अब यहाँ पर हम लोगों को LHL और RHL लेकर चलना है। अगर मैं RHL की बात करती हूँ, RHL में क्या है आपका ये x plus 2 greater than 0, यानी कि f of x क्या आएगा x plus 2, तो x plus 2 upon x plus 2, तो हमारी लिमिट क्या आ जाएगी, that will come out to be 1। अगर मैं LHL की बात करती हूँ तो यानी कि हमारा x plus 2 क्या है, that is less than 0, और उस केस में f of x क्या आ जाएगा, माइनस ऑफ x plus 2, तो minus of x plus 2 upon x plus 2 that will come out to be -1, यानी कि LHL is not equal to RHL। इसका मतलब इस केस में हमारी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती। Let us take one more example. यहाँ पे आपको क्वेश्चन गिवन है कि लिमिट आपको इस फंक्शन की कंप्यूट करनी है वेयर x tends to 0, और आपको फंक्शन है 4x minus 1 in mod minus 4x plus 1 in mod upon x। अब यहाँ पर आप देखो अगर x की वैल्यू आप 0 पुट करते हो तो ये 0 माइनस 1 यानी कि -1 बन जाएगा, तो यानी ये x less than 0 में आ जाएगा। अगर x less than 0 है तो f of x क्या होता है, हमारा माइनस ऑफ x होता है, तो इसका मतलब हम इसके साइन चेंज करेंगे, ये आपका आ जाएगा माइनस ऑफ 4x minus 1।
माइनस यहाँ पर x की वैल्यू हम लोग 0 पुट करते हैं तो ये आपका आ जाएगा 0 प्लस 1 यानी कि 1, यानी कि x is greater than 0। तो f of x हमारा क्या होगा इस केस में, प्लस x, यानी कि इसके साइन हमारे चेंज नहीं होंगे, तो ये आपका as it is 4x plus 1 रहेगा अपॉन x। अब इसको हम लोग आगे कंप्यूट कर सकते हैं, minus 4x plus 1 minus 4x minus 1 upon x, 1 से 1 कैंसिल आउट हुआ, इसको लिख सकते हैं माइनस 8x upon x, जिसको हम लोग x से x को कैंसिल आउट करके हमारा आंसर आ जाएगा माइनस ऑफ 8। तो इस फंक्शन की लिमिट आ जाएगी हमारी माइनस ऑफ 8। नेक्स्ट फंक्शन में आपको गिवन है x upon mod x plus 2x square where x tend to 0। यहाँ पे भी हमें RHL और LHL दोनों अलग अलग कंप्यूट करनी है। सबसे पहले हम RHL की बात करते हैं, तो यानी x is greater than 0, तो अगर x greater than 0 है तो f of x हमारा क्या होगा, प्लस x। तो अगर मैं RHL लेकर चलती हूँ यहाँ पर, तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं x upon, ये प्लस में रहेगा, x plus 2x square, जहाँ पर x upon x को मैंने बाहर निकाला 1 प्लस 2x, इससे कैंसिल आउट हुआ। तो अगर मैं यहाँ पर वैल्यू रखती हूँ x की वैल्यू 0, तो ये 0 हो जाएगा, 1 upon 1 that will be 1। अगर मैं LHL की बात करती हूँ तो LHL के केस में x is less than 0, तो यानी कि f of x हमारा हो जाएगा माइनस ऑफ x। तो यहाँ पर मैं x की जगह माइनस x put करूँगी तो result will be x upon minus x plus 2x square, that will x upon, मैंने माइनस x को बाहर निकाला तो ये आ जाएगा 1 माइनस 2x, x से x cancel out हुआ तो माइनस 1 अपॉन 1 माइनस 2x, x की वैल्यू 0 पुट करेंगे तो ये आपका आ जाएगा इक्वल टू माइनस 1। तो LHL हमारी माइनस 1 आई है, RHL हमारी 1 आई है, तो इसका मतलब LHL not equal to RHL, तो इसकी लिमिट एग्जिस्ट नहीं करती है। तो ये है हमारे कुछ एक्सपेंशन सीरीज़ जो कि हमारे लिमिट के कॉन्सेप्ट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसकी डेरिवेशन तो हम हायर क्लासेस में सीखेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल आपको क्या करना है कि प्लीज़ पॉज the video और इन सारी सीरीज़ को आप राइट डाउन करो और इनको लर्न करने की कोशिश करो, क्योंकि ये आने वाले क्वेश्चंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो just pause the video and write it down.
तो इन्हीं एक्सपेंशन सीरीज़ को यूज़ करके हम लोग कुछ स्टैंडर्ड रिजल्ट्स को डिराइव करते हैं और मेरे पास यहाँ कुछ ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन से रिलेटेड कुछ रिजल्ट्स हैं जिसको हम बहुत आसानी से अपनी एक्सपेंशन सीरीज़ से रिलेट कर सकते हैं। तो सबसे पहला रिजल्ट है हमारे पास कि sine of x when x tend to 0 that will be equal to tan of x when limit of x tend to 0 that will be equal to 0। इसको हम लोग एक्सपेंशन सीरीज़ में देखते हैं कि यहाँ पर sine of x and tan of x, तो साइन ऑफ x में हमारी सीरीज़ है ये, और अगर x tend to 0 हो जाता है तो हर एक numerator that will be 0, तो टोटल आउटकम जो आएगा that will be 0। Similarly tan of x में देखते हैं हम लोग, ये tan of x की हमारी सीरीज़ है, हर एक x की वैल्यू हमारी 0 हो जाएगी तो ये पूरी series that will come out to be 0। तो हमारी x की वैल्यू 0 को अप्रोच करेगी तो limit of these functions that will be 0। Similarly हम लोग यहाँ देख सकते हैं sine of x upon x when x tend to 0 will be equal to x upon sine of x when x equal to 0, ये sine of x है, sine of x, and similarly sine inverse of x upon x when x tend to 0 या x upon sine inverse x when x tend to 0 that will come out to be 1। इसको रिलेट करते हैं हम अपनी दोबारा एक्सपेंशन सीरीज से, तो sine of x upon x, sine of x में मैं पूरी सीरीज में से x को बाहर निकाल लेती हूँ तो हमारा यहाँ पर 1 आ जाएगा, इधर x square आ जाएगा, इधर x raised power 4 आ जाएगा, ये हमारा इनसाइड ब्रैकेट के अंदर आएगा और अपॉन x आपने किया है तो अपॉन x से x आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। ये सारी की सारी सीरीज़ का जो आंसर आएगा x square x raised power 4, जहाँ जहाँ हम x की वैल्यू को पुट करेंगे वो सारी वैल्यूज हमारी 0 हो जाएंगी और बचेगा हमारे पास 1। तो यानी साइन x upon x, तो that will come out to be 1। Similarly x upon sine x वो भी हमारा 1 हो जाएगा। साइन इनवर्स x वो हमारा ये है, साइन इनवर्स x के केस में भी मैं अगर x को बाहर निकाल लेती हूँ तो 1 प्लस यहाँ पर x square वाली टर्म आएगी, फिर हमारी 9x पर 4 वाली टर्म आएगी एंड सो ऑन, और अपॉन आपने x किया है तो x से x cancel out हो जाएगा, ये x square वाली सारी टर्म्स हमारी 0 हो जाएंगी और हमारा आंसर आ जाएगा 1। तो ये हमारा साइन x upon x या x upon sine of x या sine inverse x upon x या x upon sine inverse x, इनकी लिमिट अगर हमें x 0 को अप्रोच करेगा तो that will come out to be 1। Similarly हम लोग देख सकते हैं कि cos of x की limit when x tends to 0 तो that will be 1। तो cos की सीरीज में आ जाओ, अगर हमारे हर एक x की वैल्यू 0 पुट करते हैं तो ये सब हमारा क्या हो जाएगा 0, बचेगा क्या हमारे पास 1, तो लिमिट आ जाएगी 1। तो cos of x की लिमिट है हमारी 1 या फिर हमारे 1 upon cos of x that will also be 1 when x tends to 0।
सिमिलरली हम लोग लिख सकते हैं tan of x upon x, जब हमारी लिमिट x की वैल्यू हम लोग 0 प्लेस करेंगे, या फिर x upon tan x, या फिर tan inverse x upon x, या फिर x upon tan inverse x, हर एक केस में हमारी limit that will come out to be 1 when x approaches 0। यहाँ पर हम tan की सीरीज देखते हैं, तो tan की सीरीज में आपने क्या बोला है कि यहाँ पर tan x upon x, x को हम लोग कॉमन बाहर निकालते हैं, 1 प्लस ये x square वाली टर्म आएगी, x raise पर 4 वाली टर्म आएगी, तो ये हमारी सीरीज चलती जाएगी। x वाली हर टर्म हमारी when x approaches 0 तो 0 हो जाएगी, बचेगा हमारे पास, क्योंकि x upon x है ये कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा हमारे पास 1, तो this will come out to be 1। Similarly tan inverse के केस में भी हम लोग x को बाहर निकाल सकते हैं, 1 माइनस ये x square वाली टर्म आएगी, ये plus x raise पर 4 सो ऑन, अपॉन आपने x किया है, x से x आपने कट कर दिया, तो ये x वाली हर एक टर्म 0 हो जाएगी, बचेगा हमारे पास 1। तो यानी कि x tan x upon x या tan inverse upon tan inverse x upon x या फिर x upon tan x या x upon tan inverse x when x approaches 0 तो लिमिट हमारी 1 रहेगी। बिल्कुल इसी तरह से कुछ और भी प्रूवन रिजल्ट्स हैं जिनको अगर हम लोग एक्सपेंशन सीरीज़ के साथ को रिलेट करते हैं तो we can get our conclusion, जिसमें सबसे पहले आपको गिवन है a raised by x minus 1 upon x when x tend to 0 that will come out to be log of a with base e where a is greater than 0। अगर मैं expansion series a raised by x को लेकर चलती हूँ तो -1 अपॉन x करना है, तो -1 आपने किया और इस -1 को इस 1 से मैंने कैंसिल आउट किया, अपॉन x अगर मुझे यहाँ पर चाहिए तो मैं हर एक टर्म में से x को कॉमन बाहर निकाल कर x को x से कैंसिल आउट कर सकती हूँ और बाकी जितनी भी टर्म्स हमारी x वाली होंगी वो सारी की सारी ज़ीरो हो जाएंगी क्योंकि x tend to 0। तो जो बचेगा हमारे पास result that will be log of a with base e, तो इसका रिजल्ट आ जाएगा log of a with base e। Similarly e raise by x minus 1 upon x को हम लोग लेकर चलेंगे वेयर x tend to 0, तो e raise by x की आप सीरीज पे आ जाओ तो this is the e raise by x। अब इसमें मुझे -1 करना है तो -1 से +1 कैंसिल आउट हो जाएगा, अपॉन x मुझे चाहिए तो हर एक टर्म में से मैं x को बाहर कॉमन निकाल सकती हूँ, तो 1 plus x plus x square वाली आपके पास ये टर्म्स आ जाएंगे, जिससे x से x cancel out होके x वाली सारी टर्म्स हमारी ज़ीरो हो जाएगी जब हमारा x tend to 0 होगा, तो result will come out to be 1।
रिजल्ट हमारा 1 आ जाएगा। ऐसे ही log of 1 plus x upon x करते हैं, तो log of 1 plus x upon x करना है अपॉन x, तो हर एक टर्म में से हम लोग बाहर x को कॉमन निकाल सकते हैं। तो ये 1 यहाँ पर, ये x यहाँ पर, x square x cube so on हमारी ये सीरीज बनेगी। और यहाँ पर मैं अपॉन x करते हैं, इससे x से x cancel out होने के बाद when x tend to 0 हम लोग करेंगे तो हर एक टर्म हमारी क्या हो जाएगी इधर 0, एक्सेप्ट जो बचेगा that will be 1, तो आंसर आ जाएगा हमारा 1। ऐसे ही अगर मैं करती हूँ 1 plus x raise power n minus 1 upon x, that will come out to be n when x tend to 0। तो हम लोग यहाँ पर इस सीरीज को देखते हैं, इसने बोला है -1, तो -1 हम करते हैं, -1 से +1 कैंसिल आउट, अपॉन x मुझे करना है, तो हर एक टर्म में से हम लोग x को कॉमन बाहर निकाल सकते हैं। तो x को बाहर निकाले, x से x cancel out हो जाएगा, बाकी सारी टर्म्स ये x square वाली टर्म है तो एक x बचेगा, फिर x cube वाली टर्म होगी तो दो x बचेंगे। तो उसमें क्या है, सारी टर्म्स जितनी जिसमें x है वो हमारे 0 हो जाएगा और result will come out to be n, तो रिजल्ट will be n। तो इसी तरह से कुछ और भी रिजल्ट्स है जिसको हम बहुत आसानी से प्रूव कर सकते हैं। यहाँ पर है आपका log of 1 plus x upon x when x tend to 0 that will come out to be log of e with base a। ऐसे limit when x tend to infinity, पहले था limit x tend to 0, अब है limit x tend to infinity sin of x upon x that will be equal to limit of cos x upon x when x tend to infinity that will be equal to 0। Last but not the least, ये जो हमारा रिजल्ट है ये सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, जो कि मोस्ट ऑफ the questions में सबसे ज़्यादा काम आता है। इसको भी बहुत आसानी से हम लोग प्रूव कर सकते हैं। x की वैल्यू को अगर मैं यहाँ पर a plus h put कर देती हूँ, यानी कि राइट हैंड लिमिट को हम लोग कंप्यूट करते हैं, तो अगर मैं कहती हूँ यहाँ पर x tend to a है तो h tends to 0 हो जाएगा, तो x tend to a हो जाएगा। तो इस एक्सप्रेशन को हम लिख सकते हैं limit when h tend to 0 x raise पर x की जगह अब हम लोग यहाँ पर पुट कर देंगे a plus h raise पर n minus a raise पर n upon a plus h minus a। A से a cancel out हो जाएगा, इसमें से हम लोग a raise पर n को बाहर निकाल लेते हैं, तो a raise पर n बाहर निकाला, हमारा अंदर आ जाएगा 1 plus h upon a raise पर n minus 1 upon h। इसको हम एक्सपेंड कर सकते हैं इस सीरीज से 1 plus x raise by n। Expand करेंगे तो ए रेज बाय n हमारा बाहर है, यहाँ पर हम इसको एक्सपेंड करेंगे तो ये आ जाएगा 1 plus n into h upon a plus n into n minus 1 upon 2 factorial h square upon a square so on। ये हमारी एक्सपेंशन हो गई इस वाली सीरीज की, और -1। अब हमारा अगर मैं इस पूरी सीरीज को ओपन करती हूँ और नीचे हमारे डिनोमिनेटर में है अपॉन एच, तो हमारा 1 से 1 कैंसिल आउट हो रहा है, यहाँ पर 1 से 1 कैंसिल आउट हो जाएगा। बाकी पूरी टर्म में से अगर मैंने h को बाहर निकाला तो a raised पर n, यहाँ पर h upon h denominator में है, तो हमारे अंदर बचेगा n upon a plus n into n minus 1 upon 2 factorial, h बाहर निकाला तो h upon a square plus so on, हमारा ये सीरीज अंदर वाली बच जाएगी। अब डिनोमिनेटर h से h को हम लोग कैंसिल आउट कर सकते हैं, and when h tend to 0, तो हर एक टर्म जिसमें हमारा h है, ये h वाली टर्म्स जितनी भी रहेगी वो सारी के सारी 0 हो जाएगी और बचेगा हमारे पास सिर्फ n upon a bracket के अंदर। तो ये हमारा रिजल्ट आ जाएगा, that will come out to be, इसको हम लिख सकते हैं a raise पर n into n upon a, जिसको हम लोग दोबारा लिख सकते हैं इसी फॉर्म में, क्योंकि ये आपका आ जाएगा, इसको हम लिख सकते हैं n a raise पर n upon a, और a को ऊपर लेके जाओगे तो -1 हो जाएगा और रिजल्ट हमारा सेम आ जाएगा n a raise पर n minus 1। So let us check out some question. सबसे पहला क्वेश्चन आपको गिवन है कि limit x tend to 0 of 2x minus sin inverse x upon 2x plus tan inverse x। तो हम यहाँ पर सीरीज एक्सपेंशन को यूज कर सकते हैं। इसको हम लिख सकते हैं limit when x tend to 0 2x minus sin inverse x की हमारी सीरीज होती है x plus x cube upon 6 plus so on, tan inverse की सीरीज हम लोग लगा लेंगे यहाँ पर, प्लस में x minus x cube upon 3 plus, जिसको हम लोग लिख सकते हैं again limit when x tend to 0, x को मैंने यहाँ से पूरी सीरीज में से बाहर निकाल सकते हैं, x को बाहर निकाला, इधर आ जाएगा 2 माइनस, यहाँ पर ब्रैकेट के अंदर बचेगा 1 plus x square upon 6 plus so on। ऐसे ही हम लोग डिनोमिनेटर में से x को बाहर निकाल सकते हैं, x को बाहर निकाला, इधर हमारा आ जाएगा 2 प्लस ब्रैकेट के अंदर 1 minus x square upon 3 plus so on।
ठीक है, तो इससे अब आपका x से x cut हो जाएगा और अब x tend to 0 है तो ये वाली सारी टर्म हमारी क्या हो जाएगी, 0 आ जाएगी और रिजल्ट हमारा आ जाएगा ऊपर 2 माइनस 1 कितना हुआ 1 और 2 प्लस 1 हो जाएगा 3, तो result will come out to be 3। तो इस फंक्शन की लिमिट हमारी आ जाएगी 1/3। ऐसे अब हम इस फंक्शन को भी देख सकते हैं। आपको गिवन है 1 plus x is power 1/3 upon 1 plus x is power 1/5 when limit tend to x tend to -1। तो मुझे इसको इस फॉर्म में लेकर आना है, x is power n minus a raised power n upon x minus a, जिसकी वैल्यू होती है n a n minus 1। इस फॉर्म में मुझे इसको कन्वर्ट करना है, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं, ये limit when x tend to -1 आपको गिवन है, इसको मैं कन्वर्ट कर सकती हूँ x is power 1/3 minus of -1 upon x is power 1/5 minus of -1। इसको न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को x minus of -1 upon x minus of -1 से मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो अब इसको हम लोग इस फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करेंगे, सिंपल है, यहाँ पर ये 1/5 है तो x is power 1/5 क्या की पावर 5, तो x ही आ जाएगा और की पावर 5 इधर भी कर सकते हैं क्योंकि रिजल्ट will be same. यहाँ पर 1/3 था तो 1/3 की पावर आप 3 कर सकते हो, बीच में माइनस है, यहाँ पर अपॉन 3 रेज्ड पावर 3 कर सकते हैं, तो ये भी it will not make any difference. अब आप देखो कि ये और ये वाली टर्म ये बिल्कुल हमारी x पर n minus a raise पर n वाली टर्म आ जाएगी। इसको हम लोग सॉल्व आउट करेंगे तो n a n minus 1, n की वैल्यू है हमारी क्या 5, यहाँ पर a की वैल्यू है -1, तो -1 रेज्ड पर 5 माइनस 1 कितना हो जाएगा 4। ऐसे डिनोमिनेटर में क्या आ जाएगा, ये आपका है x पर n minus a raised पर n ऊपर x minus ए, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं n की वैल्यू है 3, a की वैल्यू अगेन -1 रेज्ड पर 3 माइनस 1 वो आपका आ जाएगा 2, तो that will come out to be 5/3। तो यानी कि इस फंक्शन की लिमिट आ जाएगी आपकी 5/3। So in our next question आपको गिवन है 8 plus x raised power 1/3 minus 2 upon x, वहाँ पर लिमिट आपको गिवन है x tend to 0, तो इस फंक्शन की लिमिट हमें कंप्यूट करनी है। तो इसको थोड़ा सा ऑब्जर्व करते हैं कि अगेन अगर मैं x की वैल्यू 0 पुट कर देती हूँ तो हमारा रिजल्ट यहाँ पर 0 ऑन 0 इंडिटर्मिनेंट फॉर्म में आ जाता है। तो हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, 8 माइनस 8 प्लस x को मैं t compute कर सकती हूँ, तो x will be equal to t minus 8। तो इस इक्वेशन को हम लोग यहाँ पर यूज़ करेंगे। तो limit when x tend to 0, 8 plus x को मैंने यहाँ पर लिया t, तो t raised power 1/3 माइनस 2, 2 को हम लिख सकते हैं 8 रेज पर 1/3 अपॉन x की जगह मैं यहाँ लिख सकती हूँ, x की जगह पुट कर सकते हैं यहाँ पर t minus 8। तो अब ये इक्वेशन हमारी एक्सप्रेशन बन जाएगी x raise पर n minus a raise पर n upon x minus a, जिसका रिजल्ट आता है n a n minus 1। N इसमें क्या है हमारा 1/3, तो 1/3 a की वैल्यू है हमारी 8, n minus 1 हो जाएगा 1/3 माइनस 1, तो that will come out to be 1/3 into 8 की पावर माइनस 2/3। इसको हम लिख सकते हैं 1/3 2 की पावर 3 की पावर माइनस 2/3, 3 से 3 कैंसिल आउट हो जाएगा, तो 2 रेस पर माइनस 2 नीचे चले जाएगा डिनोमिनेटर में, तो 1/3 इंटू 4, तो रिजल्ट आ जाएगा हमारा 12, तो इसकी लिमिट आ जाएगी 12। नेक्स्ट केस में आपको गिवन है 2 sin x minus sin of 2x upon x cube when limit of x tend to 0। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं 2 sin x minus sin 2x का हम लोग आइडेंटिटी लगाएंगे, 2 sin x cos x upon x cube when x tend to 0, ये हमारी क्या है लिमिट। अब इसमें से मैंने 2 sin x को बाहर निकाल सकते हैं, limit x tend to 0, 2 sin x को मैंने बाहर निकाला, अंदर हमारा आ जाएगा 1 minus cos x upon x cube. X cube को मैं यहाँ पर इसके अपॉन x, यहाँ पर हम लोग x square कर सकते हैं। Again limit x tend to 0, 2 हमारा बाहर है, sin x upon x, ये अगर x tend to 0 हो जाएगा तो कितनी हो जाएगी लिमिट हमारी 1 हो जाएगी। अब हमें इसको कंप्यूट करना है, 1 माइनस cos x को हम लिख सकते हैं 2 sin square x upon 2 upon हमारा क्या है x square. इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं। लिमिट हमारी ये तो कंप्यूट हो गई है, अब मुझे इसकी लिमिट कंप्यूट करनी है, तो 2 इंटू 1 तो हमारा बाहर आ गया, यहाँ पर limit x tend to 0 हमको कंप्यूट करना है, तो ये 2 तो हमारा बाहर है। अब इसको देखो limit x tend to 0, इसे हम लोग 2 को फिर मैं बाहर निकाल लेती हूँ यहाँ से, तो इधर ये आपका 4 आ जाएगा, यहाँ पर आपका बचेगा क्या, इधर आपका आ जाएगा sin x upon 2 का whole square upon x square को हम लिख सकते हैं x upon 2 का स्क्वायर इंटू 4, क्योंकि आपने अगर 2 से डिवाइड करोगे, 4 से डिवाइड करोगे तो 4 से ही मल्टीप्लाई करोगे। तो ये जो आपकी एक्सप्रेशन है again this will come out to be 1, तो ये 1 इंटू 1 अपॉन 4 बच जाएगा, तो 4 इंटू 1 अपॉन 4, तो आपका रिजल्ट आ जाएगा 1। तो लिमिट इस एक्सप्रेशन की आ जाएगी 1।
So the another important method to find the limit of a function is L'Hopital's rule. अब L'Hopital's rule है क्या? अगर मेरे पास दो अलग अलग फंक्शन है f of x and phi of x और दोनों हमारी फ्रैक्शन की फॉर्म में है, अगर मैं दोनों को सेपरेटली सॉल्व करती हूँ, f of x को सॉल्व करती हूँ when x tend to a, तो उसका आंसर हमारा या तो इन्फिनिटी या ज़ीरो आता है। ऐसे phi of x को अगर हम सेपरेटली सॉल्व करते हैं when x tend to a, तो उसका रिजल्ट भी ज़ीरो या इन्फिनिटी आता है। तो हमारी जो इक्वेशन आएगी f of x upon phi of x when x tend to a, तो ये हमारी इनडिटर्मिनेंट फॉर्म में आ जाएगी जिसको हम फर्दर सॉल्व नहीं कर पाएंगे। उस केस में हम लोग ये L'Hopital's rule को यूज़ करते हैं। हम लोग क्या करेंगे कि न्यूमरेटर को अलग से डिफ्रेंशिएट करेंगे, डिनोमिनेटर को अलग से डिफ्रेंशिएट करेंगे। हम लोग यहाँ पर कोशेंट रूल नहीं लगाएंगे, we have to differentiate both the numerator and denominator separately. उसके बाद we can put the limit और फिर हम उस एक्सप्रेशन के लिमिट को कंप्यूट कर सकते हैं। बस इसमें हमें ध्यान इस बात का रखना है कि डिफ्रेंशिएट करने के बाद जो हमारे पास फ्रैक्शनल वैल्यू आएगी तो उसकी लिमिट एग्जिस्ट करनी चाहिए, यानी कि RHL should be equal to LHL। So this is the L'Hopital's rule. इसको हम लोग यहाँ पे एक एग्जाम्पल के साथ देख सकते हैं। आपको गिवन है tan of x log of sin x with base e, आपको लिमिट कंप्यूट करनी है when x tend to pi by 2। तो इसको हम लोग लिख सकते हैं limit when x tend to pi upon 2, tan x को 1 upon cot x लिख सकते हैं, तो log of sin x with base e upon cot x। अब हमें न्यूमरेटर को सेपरेटली डिफ्रेंशिएट करना है और डिनोमिनेटर को सेपरेटली डिफ्रेंशिएट करना है। तो इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो 1 upon sin x cos x आ जाएगा और नीचे cot x को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो माइनस cosec square x आ जाएगा। अब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये minus of sin x cos x आ जाएगा और यहाँ पर आपको गिवन है लिमिट आपको कैलकुलेट करनी है when x tend to pi upon 2। अब यहाँ पर अगर मैं इस एक्सप्रेशन में x की वैल्यू पाई बाय 2 पुट कर देती हूँ तो cos pi by 2 हमारा क्या होता है 0, तो result will come out to be 0। तो इस तरीके से हम इसकी लिमिट को कंप्यूट कर सकते हैं यूजिंग L'Hopital's rule. तो एक और क्वेश्चन लेते हैं जिसमें मुझे इस फंक्शन की लिमिट कंप्यूट करनी है यूजिंग L'Hopital's rule. तो इस फंक्शन को हम लोग लिख सकते हैं limit x tend to 0, ये आप इसको log of sin x upon 1 upon x लिख सकते हैं। अब हम यहाँ पर न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को अलग अलग डिफ्रेंशिएट करेंगे। Limit x tend to 0, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो 1 upon sin x into cos x, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे, इसको डिफ्रेंशिएट करने से आ जाएगा माइनस 1 अपॉन एक्स स्क्वायर। इसको अब हम लोग लिख सकते हैं limit X tend to 0 cos upon sine, तो इसको 1 अपॉन 10 लिख सकते हैं, 1 अपॉन 10 मैंने यहाँ लिखा, एक्स स्क्वायर को मैं ऊपर ले गई तो माइनस ऑफ एक्स स्क्वायर आया। अब मैं यहाँ पर ये tan x, अगर मैं यहाँ पर दोबारा x की वैल्यू 0 पुट करती हूँ तो अगेन ये 0 ऑन 0 की फॉर्म ले लेगा, तो इसको मुझे एक बार फिर डिफ्रेंशिएट करना होगा। दोबारा डिफ्रेंशिएट करके हमारा जो रिजल्ट आएगा limit x tend to 0, ये आपका माइनस ऑफ 2x numerator में tan x को डिफ्रेंशिएट करेंगे तो sec square x आ जाएगा। अब limit x tend to 0, x की वैल्यू 0 पुट करते हैं तो हमारा न्यूमरेटर 0 आ जाएगा और डिनोमिनेटर में sec 0 की वैल्यू हमारी 1 होती है, तो ये आपका माइनस ऑफ this, तो result will come out to be 0। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा इसका 0। So this was all about the total concept of limits. I hope आप सबको बहुत अच्छे से क्लियर हो गया है कि किस तरीके से हम लोग अलग अलग फंक्शंस के लिमिट को कंप्यूट कर सकते हैं यूजिंग डिफरेंट मेथड्स। तो इन कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आप जरूर करना, क्योंकि maths is all about practice. And in our next video we will take some important question from each concept plus कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लेकर चलेंगे ताकि आपको ज़्यादा अच्छे से कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस को भी सॉल्व करने की प्रैक्टिस हो जाए। तो see you in my next video, till then bye.